उकली में भोटा राधास्वामी होस्पिटल को कोबिट नाइंटीन होस्पिटल बनाय जाने के ब्रोथ में ग्रामिनों ने चक्का जाम किया ग्रामन को कहना है कि भोटा राधा सौमी होस्पिटल को जल चे जल खोला जाये ताकि गरीब जंता को सारी सुविधाय मिल सके बहीं भोटा पुलिस भी मोके पर पहुँच गई थी और जाम को खुलबाया और गाडियों की आवजा ही शुरू की पाणवी पंचायत की परधान कंचन का कहना है कि आज उन्होंने पांच से दस मिनट शांती पूर्बग धरना दिया उन्होंने कहा कि उनकी मांग थी कि भोटा राधा सौमी चरिटेबल अस्पिटल को जल चे जल लोगों की मुलबुत सुविधाओं के लिए खोला जाये 27 तारीक के दिन भी हमारा एक दल अतिरित महोदे से मिला पर हमें सुन्तोश चनक उत्तर नहीं मिला अगर प्रशासन ने भोटा राधा सौमी होस्पिटल को लोगों के सुविधाओं के लिए नहीं खोला तो फिर से उबेक्त हमिरपुर का घिराप करेंगे नहीं लोगडाउन होने की विज़े से लोग बिरोजगार हो गए हैं जिनके पास पैसे नहीं है भोटा राधा सौमी होस्पिटल में सारी सुविधाएं थी और दवाईया और खाना भी मुफ्त में मिलता था नमस्कार जी, परधान दवी, यह जो हमने आज संकेतिख धर्मा किया 15 मिनान के लिए यह हमारा जो चैरीटेवल होस्पिटल भोटा था इसके लिखाते रिए हमारी जो जनता थी उसकी यही दिमाड थी कि जो चैरिटेवल होस्पिटर जो सवरों के अंदर के लिए जो स्थापित कर रखा है इसको जल्दी से जल्दी खोला जाए इससे पहले हम 27 तारीक को पहले एक डेटोटेशन लेके मुख्या जो पाइबत महादाजी है उनके पास बेखे और उने जो अतिरिक महादाजी थे उनको अमने ग्यापन सौंभादा लेकिन भाह से हमें कोई संतुष्टी पुर्वत जवाब नहीं मिला तो यह हमारी सर्थार से मांग गया है कि इस हॉस्पिटल को जल्दी से जल्दी फोला जाए यह तो अभी हमारा संतेतिक घरना भा अगर इसके उपर जल से जल कारवाई नहीं हुई तो सारी पब्लिक जो है वो उपाइबत महादाजी का धिराव पर यह जो चैरिटेबिल कि वो उपलवती आज इस कोरोना महारी से सारा जो जनता का जीवन जो है वो अस्त्रियस्त हो चुका है पूरे रोजगार के अफसर जो है वो खतम हो चुके हैं तो लोगों को आजकल इतनी आर्थिक तंगी आपड़ी है कि लोगों के पास इतना धाल नहीं है कि टैक्सी का क अभी जाए तो इस हॉस्पिटल में चैरी टैवल फास्पितल में पूरी सुविधाइयों की वो उपलव की, इस कारण मेरा ये महद2 जी से अनुरोद है सरकार सरे मेरा ανुरोद है कि इस चैरी टैवल फ़स्पितल को जल्दी से जल्दी उश्कुलने की गफान्हें झाल झाल